नमस्कार भाइयों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और दुआ करता हूं कि घर परिवार भी अच्छा ही हो। आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube चैनल kabutarbaazi ke gupt raaz में। भाइयों, आज का टॉपिक है कबूतर को तर गर्म कैसे करें, क्योंकि भाइयों ये वाला टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है और बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। प्लीज़ मेरे भाइयों इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि इसमें आज मैं कुछ ऐसा राज खोलने वाला हूं जो आम तौर पर नए शौकीन कबूतरबाजों को नहीं पता होता कि कबूतर को तर गर्म कैसे करना चाहिए। तो भाइयों आपने करना क्या है कि सबसे पहले आपने करना ये है कि कबूतर को जब भी आप गर्म करें तो उसमें चीज़ें कौन-कौन सी डालनी होती है जिससे कबूतर तर हो, क्योंकि कई भाई ऐसा करते हैं सिर्फ गर्म चीज़ें डाल के ही कबूतर को गर्म करते हैं, जिससे कबूतर तर गर्म नहीं होता, खुश्क गर्म हो जाता है, जिससे कि कबूतर जो है वो अच्छी उड़ान देने की बजाय वो अपनी उड़ान कम कर देता है। तो इसे भाई कहते हैं कि ये गर्म करने का नुस्खा सही नहीं बैठा, क्योंकि इससे आपका कबूतर खुश्क हो गया होता है। तो कबूतर तर गर्म ही हमेशा जो कबूतर उड़ता है वो तर गर्म ही उड़ता है। तो आज मैं बताता हूँ उस कबूतर को आपने तर गर्म कैसे करना है। उससे पहले जो भाई मेरे इस चैनल पे नए जुड़े हैं, जिन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर, लाइक और कमेंट करें। भाइयों के बहुत अच्छे कमेंट आ रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा लाइक आ रहे हैं। ठीक है भाइयों, ऐसे ही मेरा साथ दें और मैं आपका साथ देता रहूँगा। तो आते हैं अपने टॉपिक पे कि भाइयों आपने क्या करना है, जब भी कबूतर को तर गर्म करना है तो उसके लिए सामान मैं बताता हूँ क्या क्या लेना है आपको। पहला नंबर लेना है भाइयों आपको दालचीनी। ठीक है, ये मैं पांच कबूतर की गेम आपको बता देता हूँ कि कितने कितना मिकदार में आपको ये सामान लेना है। तो आपने दालचीनी का एक इंच का टुकड़ा लेना है भाइयों, और एक ही इंच का टुकड़ा आपने लेना है अदरक या सौंठ का। ठीक है, उसके साथ आपने एक काली इलायची ले लेनी है भाइयों, मोटी इलायची जिसे कहते हैं हम, आपने काली इलायची ले लेनी है। उसको पूरा आपने खोल देना है, खोल कर फिर सीधे पानी में डाल देना है भाइयों, बीजों बीज भी समेत, सब छिलके समेत ही। ठीक है, उसके बाद भाइयों आपको दो लौंग चाहिए, ठीक है, दो ही मुनक्के चाहिए और आपको चार काली मिर्च चाहिए। ठीक है भाइयों, ये सारी की सारी चीज़ें होगी गर्म। इस पानी से, अगर यही पानी से आप कबूतर उड़ाओगे तो इससे कबूतर आपका खुश्क और गर्म होगा। इसको तर कैसे करना है वो मैं बताता हूँ। इसके बीच में आपने सौंफ के कोई दस दाने सौंफ के डालने हैं और साथ में दस दाने ही आपने जीरे के डालने हैं। और साथ में आपने करना क्या है, इसके बीच में कोई आधे इंच की मलट्ठी डालनी है भाइयों, ठीक है। और साथ में आपने करना क्या है कि इसके साथ एक छोटी इलायची को खोल कर डाल देना है। एक चीज़ें डालने से आपके कबूतर जो है वो तर गर्म हो जाएंगे भाइयों, क्योंकि कुछ चीज़ें मैंने इसमें हल्की ठंडी डाली हैं जिससे वो इसकी पानी जब आप पानी को गर्म करेंगे, उबालेंगे तो इनकी तसीर जो है ठंडी की बजाय तर हो जाएगी, जिससे आपका कबूतर जो है तर गर्म होगा, ठीक है भाइयों। तो आपने <clears throat> ये कबूतर को लगाना कैसे है, ये भी मैं एक बड़ा अच्छा टिप आपको देने वाला हूँ और एक राज खोलने वाला हूँ कि नए शौकीनों को ये नहीं पता चलता कि ये कबूतर आगे से ही गर्म है या ठंडा है, इसको हम गर्म पानी कितना दें कितना नहीं दें, क्योंकि अब जो कबूतर गर्म होता है उसे आप एक्स्ट्रा गर्म कर देते हैं, जिसकी वजह से कबूतर क्या करता है, ओवर हीट हो जाता है। ओवर हीट होने के कारण kabutar ki udaan कम हो जाती है, जहाँ कबूतर जल्दी बैठ जाता है या कबूतर ऊपर से शार्ट हो जाता है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गर्म हो चुका होता है। जब आप उसे उड़ाते हैं, उड़ाने के कारण कुछ देर में टेम्परेचर भी थोड़ा बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, जिससे कि कबूतर के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्यास की तलखी बढ़ जाती है, प्यास बढ़ जाती है, वो पानी की तरफ भागता है। तो अगर <clears throat> कबूतर आपका अच्छा अच्छा पक्की नस्ल का होगा तो वो जल्दी अपने छत पे आने की कोशिश करेगा, नहीं तो कई बार ऐसा होता है ऊपर से कबूतर क्या होता है, कबूतर शार्ट हो जाता है। इससे कबूतर जोर तो बहुत लगाता है, उड़ता तो बहुत है, मगर कई बार कबूतर शार्ट भी हो जाता है इससे, क्योंकि उसे प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, वो ऊपर से शार्ट हो जाता है। तो आपने भाइयों इसको क्या करना है, ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखनी है कि आपने उस कबूतर को उस कबूतर को देखना पहले है कि ये कबूतर पहले गर्म है या ठंडा है। उस कबूतर के देखने के दो तरीके बताऊंगा भाइयों मैं आपको। एक तरीका जो मैंने पहले बताया कि अपनी वीडियो में कबूतर की धड़कन से हम पहचानते हैं कि कबूतर जो है गर्म है कि ठंडा है। जिस कबूतर की धड़कन तेज़ चल रही होगी वो कबूतर गर्म है, जिस कबूतर की धड़कन स्लो चल रही होगी वो कबूतर ठंडा है, जहाँ जिस कबूतर की बिल्कुल धड़कन नहीं चल रही होगी वो थोड़ा ज़्यादा ठंडा है, ठीक है। उसी के हिसाब से भाइयों आपको पानी देना है कबूतरों को। जिस कबूतर की धड़कन तेज़ चल रही होगी ना, उसको आपने पाँच एम एल ये गर्म पानी देना है, और जिसकी कबूतर की धड़कन मीडियम चल रही होगी उसको सात एम एल, और जिसकी कबूतर की धड़कन आपको महसूस नहीं हो रही है कि चल रही है या नहीं, उसको आपने दस एम एल पानी देना है, ठीक है भाइयों।
कई बार भाइयों इसके बीच में भी एक खुलासा करने वाला हूँ मैं आज, क्योंकि कई बार आप जब कबूतर को पकड़ते हैं ना, कई बार ऐसा होता है कि हम कबूतर को ज़्यादा पकड़ते नहीं हैं, तो जिस कबूतर को पहली बार हम पकड़ेंगे ना, वो कबूतर हमसे पकड़ते ही वो डर जाता है। डरने के कारण उसका नर्व सिस्टम जो तेज़ हो जाता है और उसकी हार्ट बीट भी तेज़ हो जाती है, जिससे कबूतर जब आप कान के साथ लगाते हैं तो वो धक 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 कर रहा होता है, तो वो कबूतर होता है भाइयों डरा हुआ। तो आपने उस कबूतर को पकड़ के पहले लगाएं, फिर उसके बाद उसे सिर्फ एक मिनट के लिए अपने हाथ में मज़े से पकड़ के रखें, फिर आप दोबारा अपने कान के साथ लगाएं, देखो उसकी धड़कन में बहुत ज़्यादा अंतर आ जाएगा। ठीक है भाइयों, तो इस तरह से भी आपने कबूतर को चेक करना है और परखना है, फिर जाके ये वाला आपने गर्म पानी लगाना है कबूतर को, तो फिर उस कबूतर को आपने चेक करना है। ठीक है, एक तरीका तो ये हो गया ना भाइयों। दूसरा तरीका आपने ये करना है, कबूतर को आपने खड़े होकर उसको चा, उसका चाल चलन देखना है। जो कबूतर ज़्यादा फुर्ती मारेगा ना, जो ज़्यादा बोलेगा, इधर उससे पंगे लेगा, उससे पंगे लेगा, या मस्ती करेगा, या अपने खुड्डे में बैठ के अपने पंखों को बार बार खुजलाएगा, कभी इधर कभी उधर घूमेगा, वो कबूतर आपका गर्म है। जो कबूतर आपका मज़े से साइड में बैठा हुआ है, तो जो अपना चुपचाप करके आपने उसने एक जगह सेट कर ली है, ना किसी से पंगा कर रहा है, ना किसी से वो झगड़ा कर रहा है, मज़े से बैठा हुआ है, वो कबूतर आपका ठंडे मिजाज का है, वो मज़े से चुपचाप बैठा हुआ है, उस कबूतर को आप ज़्यादा गर्म करें। ठीक है भाइयों, ये तरीके हो गए ऐसे। ठीक है भाइयों, उसके बाद भाइयों आपने करना क्या है कि ये पानी जो है, जब आप कबूतर को लगाते हैं ये वाला पानी, ये पानी लगाने का टाइम टेबल क्या है और इसको किस तरीके से आपको लगाना है और उसके आगे आपको क्या प्रोसेस करना है, वो मैं आपको सारे का सारा बताऊंगा। उससे पहले जिन भाइयों ने मेरे चैनल की नोटिफिकेशन को ऑन नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल की नोटिफिकेशन को ऑन करें, जो घंटी वाला बटन दिया है उसे दबा दें, क्योंकि मेरी हर एक आने वाली ऐसे ही न्यू नोटिफिकेशन आपके वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंचे। तो भाइयों उसके बाद आपने करना क्या है, आपने कबूतर को रात को आठ बजे से लेके नौ बजे के बीच में कबूतर को गर्म करना है। जब आपने ये पानी कबूतर को दे दिया भाइयों, फिर उसके बाद भाइयों एक सवाल और बीच में छोड़ दिया मैंने कि ये पानी लेना कितना है और इससे कितना कितना पानी देना है, वो तो मैंने बता दिया, मगर लेना कितना पानी है ये नहीं बताया मैंने आपको। तो भाइयों आपने करना क्या है, कम से कम आपने पांच कबूतर के लिए या सात कबूतर के लिए आपने अगर सात कबूतर होंगे तो 120 एमएल पानी लेना है तो अगर आपके पाँच कबूतर हैं तो आपने 100 एमएल पानी लेना है, ठीक है। उसमें ये सारी की सारी चीज़ें डाल देनी है और जब ये पानी आधा रह जाए, अगर 100 एमएल पानी है तो 50 या 40 एमएल पानी रह जाए, इस पानी को आपने छान के रख लेना है, ठीक है, छान के रख लेना है। फिर आपने ये कबूतर को लगाना है पानी, ठीक है। ये पानी जब आप लगाएंगे, जिनको आपने लगा लो, मान लो आप पाँच एमएल पानी ये दे रहे हैं, इसमें तीन एमएल नीम गर्म सादा पानी भी आप लगा सकते हैं। और ये बात मेरी ज़रूर आप याद रखें कि ये नुस्खा सिर्फ सर्दियों का है, इस नुस्खे को आप गर्मी में इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसमें मैंने सर्दी के लिए जो मिकदारें हैं वो मैंने अपने तरीके से बताई हुई हैं, तो इनका मैंने कम्बिनेशन करके आपको बताया है। तो ये आप सिर्फ सर्दियों में ही इस्तेमाल करें, ठीक है भाइयों। तो आपने जब ये पानी वगैरह लगा दिया है और नीम गर्म पानी ही देना है आपने, वो गर्म पानी भी नीम गर्म होना चाहिए और सादा पानी भी नीम गर्म होना चाहिए। इन पानी को मिक्स करके आपने कबूतर को लगा देना है और कबूतर को लगाकर फिर आपने कबूतर को दो ढाई तीन घंटे के लिए कवर कर देना, बिल्कुल ढक देना है उसको किसी चीज़ में। अगर आपके खुडे वगैरह, तो सर्दी में अक्सर लोगों ने खुड्डों को कवर किया होता है तो कई भाई खुले ही छोड़ देते हैं, मगर इन कबूतरों को गर्म जब भी करना है तो ऊपर से ढक देना है। चाहे आप छोटे से किसी जाले में जो पिंजरे वगैरह थे उसमें या अपने कबूतर को डाल के ऊपर से कवर कर दें, पूरा ढक दें। ढकने के बाद इससे क्या होगा, कबूतर के अंदर ज़्यादा हीट, उसको हवा नहीं लगेगी, कबूतर जल्दी से जल्दी हीट में आएगा और अपने मसल वगैरह वो खोल देगा और सुबह उड़ने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगा। जब ये आपने दो तीन घंटे उसको कवर करके रखा, जब उसको बाद में खोलेंगे आपने फिर उस कबूतर को नीम गर्म दस एम एल सादा पानी देना है, क्योंकि जो ये वाले पानी की रैश वगैरह उसके अंदर होगी ये सादे पानी से निकल जाएगा और जो पहले वो बिट्ठे मारेगा इस गर्म पानी वाली, फिर उसके बाद वो पानी वाली बिट्ठे पे आ जाएगा, अपने अंदर से अपने आप को बिल्कुल साफ़ कर देगा और बिल्कुल फ्रेश हो जाएगा। यही तरीका है भाई कबूतर को असली गर्म करने का, तर गर्म करने का। इससे कबूतरों की उड़ानें बहुत ही ज़्यादा भाइयों उड़ती है, खुलती हैं और कबूतर पूरा पूरा दिन कर भी सर्दियों में आता है भाइयों। उसके बाद जो भाई जो भी नुस्खा पानी लगाना चाहता है, किसी ने गोली देनी है सुबह जाते समय, वो अपनी देसी गोली दे, इंग्लिश गोली दे, उसके साथ कोई हल्के ठंडे पानी लगाना चाहता है वो भी लगा दे। जो भी जिस तरीके से अपना कबूतर उड़ाना चाहता है वो तो टेम्परेचर के हिसाब से होता है। ऐसे कार्रवाई करके आप अपने कबूतर को उड़ाएं। ये हंड्रेड परसेंट भाइयों मेरी गारंटी है, ये मेरा आपसे साथ एक प्रॉमिस है और दावा है कि आपके कबूतर ज़रूर अच्छी udaan करके आएंगे। इस नुस्खे को अगर आपने पहले आजमाना, baazi से पहले आजमाना हो तो आजमा सकते हैं, इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट आएगा कि आएगा।
क्योंकि ये नुस्खा मैंने पिछली सर्दियों में काफ़ी भाइयों को दिया हुआ है और उनका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आया हुआ है। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए गुड बाय।